कॉफे विद करन सिक्स के कॉंट्रोवर्सी के बाद साथ ठुमके लगाते नजर आए करन जोहर और हर्दिक पांडिया ये दोनों जम करना चे अकाश और श्लोकामबानी की रिसेप्शन में आलिया भट नहीं करना चाहती फिलाल रणबीर कपूर से शादी कॉफे विद करन के अन्रिलीस्ट पार्ट्स में आलिया कहती नजर आई कि वो तीस से पहले शादी नहीं करना चाहती हाला कि अब ये थौट बदल चुका है आकाश अमबानिय श्लोकामेता के ग्रांट एंड रॉयल वेडिंग का वीडियो आज इंटरनेट पर वाइरल हुआ बहुती आलिशान तरीके से सजाया था मंडब सिफ शादी ही नहीं बल्कि पोस्ट वेडिंग फंक्शन भी थे ग्रांड मरुन फाई ने किया था इनके पोस्ट वेडिंग सेलेबरेशन पर परफॉर्म आकाश अश्लोका ने भी किया साथ में डांस प्रणवीर सिंग को नहीं पसंद दिपिका पाड़कोन की एक आदत और वो आदत ये है कि दिपिका कभी चीजों को लेकर चिल डाउट नहीं रहती और वो बहुती डिस्सिप्लिन मेंटेन करके रखती है आकाश अबानिय श्लोका मेता की रेसेप्शन पाटी में लवर्स आलिया भाटरणवीर कपूर मलाइका अरोरा अर्जुन कपूर वरुन धवन और नताशा ने किया मीडिया अटेंशन को डिस्ट्रैक्ट वेन्यू पर अलग-अलग आकर कलंग के टीजर ली से पहले मेकस ने कुछ पोस्टर्स आउट किये ये पोस्टर्स है काफी इंट्रिगिंग वरुन धवन, माधुरी दिक्षित, आलिया भाट, सोनाक्षी सिन्हा, अधित्य रोय कपूर और संजेदत के इन पिक्चर्स ने मूवी को देखने की कुरियोसिटी और भी बढ़ा दी है अक्षे कुमार ने अपने इंस्टेग्राम अकाउंट पर शेयर किया फिर्म केसरी का नया प्रोमो इस प्रोमो में अक्षे कुमार की बहादुरी को दर्शाया गया है वरुन धवन के पेरेंट्स के साथ आई नजर नताशा दलाल इंस्टेग्राम पर पिक्चर पोस्ट कर वरुन ने लिखा की माई पेरेंट्स गेव अप उन मी और अदॉप्टेड अनादर अमबानी परिवार ने ग्रैंड रिसेप्शन पार्टी ओगनाईज की आकाश ओश्लो का अमबानी के लिए बॉलिवुड के सितारों ने किया इस पार्टी को ग्रेज